Assalamu alaikum Okay students, this is your countdown class and I am your countdown teacher Well students, last video में हमने exercise 1B question number 8, 9, 10 neat notebooks पर solve किये थे आज हम start करेंगे question number 11 which is at page number 8 of your countdown books So students, आप यहां देख सकते हैं, यह आपका question है question number 11 and which is about study the table carefully the answer then answer the given questions below आप नहां पर एक table दिया गया है जिसमें different cities को mention किया गया है और हर city की जो population है जो अबादी है वो आपको दिखाई गई है अब इस table से related कुछ questions आपको नीचे दिये गई हैं आपने इनके answer need notebooks पर note down करने है so यह आपका जो question है वो need notebook पर आप लोगों ने attempt करना है so students you have to open your need notebooks need notebooks पर काम करने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों ने अपने need notebooks पर blue marker से properly margin lines draw करनी है blue marker या black marker आप use कर सकते हैं लेकिन marker से आप लोगों ने lines draw करनी है उसके बाद आप लोगों ने date और day mention करना है फिर आपने line का gap देने के बाद topic mention करना है और topic है unit number one which is about numbers and arithmetic operations उसके बाद act के heading देंगे and act में आप लिखेंगे exercise 1b page number a next line again आप लोगों ने line का gap देने के बाद question number 11 countdown के book से यहाँ पर note down करना है और इसी तरीके से जैसे मैंने आपको table बना के दिखाया है इस तरीके से आपने अपनी need notebooks पर table draw करना है उसके बाद आजे next page पर यहाँ पर आप देखें आपका first question है how many more people live in कराची than in rawalpindi ठीक है अब वो यह कह रहे हैं कि आपने यह बताना है इतना आप table से देखकर बता सकते हैं कि आपने दो cities को compare करना है which is कराची and rawalpindi ठीक है वो कह रहे हैं कराची और rawalpindi के अगर आप population देखें तो आप देखकर ही बता सकते हैं कि कराची में population ज्यादा है as compared to rawalpindi लेकिन आपका question यह है आपने यह बताना है कि कराची में कितने ज्यादा लोग रहते हैं as compared to rawalpindi इतना तो पता है कि कराची में population ज्यादा है लेकिन कितनी ज्यादा है यह आपने बतानी है तो इसको solve करने के लिए आप क्या लिखेंगे answer में people in कराची वो mention करना है आपने again next line पे आप लिखेंगे people in rawalpindi rawalpindi की population आपने mention करनी है students keep it in mind कि आपने gap का हास खयाल रखना है क्योंकि हम इस unit में international system को discuss कर रहे हैं तो आपने digits को properly arrange करना है sequence से लिखना है ठीक है ना जब आपने इन digits को arrange कर लिया इसके बाद आप क्या करेंगे इसमें इन दोनों numbers को subtract करेंगे subtraction के बाद जो answer आएगा it means के इतने मजीद लोग जो है वो कराची में present है as compared to rawalpindi उसके बाद next question पर आजएं तो next question है आपका after Faislabad which city has the most number of people how many people all together live in this city and Faislabad डाबों यह कह रहे हैं कि Faislabad के बाद कों से शेहर में ज्यादा लोग रहती है अब आप अगें table को देखेंगे तो आ मने बताना है कि Faislabad के बाद चुक्षाजा यह आपसों बताना है कि जुक्तने पॉप्यूर्प्यशन है आपकी इस के बाद जो है kTने इतने ज्यादा लोग किस शहर में रहते हैं या आपने बताना है तो फैसलाबाद के बाद जो है वो रावल पिंडी का नमबर आता है ठीक है फैसलाबाद के बाद रावल पिंडी में जो है ज्यादा लोग रहते हैं उसके बाद नेक्स्ट अब आपको जो कोस्तन किया गया है वो ये है कि आपने बताना है कि इन दोनों cities में total कितने लोग रहते हैं total की जब बात की जाती है तो हम क्या करते हैं addition करते हैं so again आप क्या लिखेंगे आप first question का answer लिखेंगे पहले after फैसलाबाद रावल पिंडी has the most number of people फैसलाबाद के बाद रावल पिंडी का नंबर आता है जिसमें लोग रहते हैं ज्यादा ठीक है उसके बाद next आप देख सकते हैं people in फैसलाबाद आपने बताना है कितने हैं people in रावल पिंडी very simple again वो यह पूछ रहे हैं कि रावल पिंडी और लाहोर की कितनी population है total ठीक है again total का जब word आ रहा है हमने क्या करना है यहाँ पर addition mention करेंगे population of लाहोर वो mention की population of रावल पिंडी वो mention की total की बात है addition का sign पुट करेंगे और इन दोनों numbers को add करतेंगे उसके बात next question पर आजें which city has the least number of people किस शहर में सबसे कम लोग रहते हैं what is the difference in population between this city and फैसलाबाद आपने बताना है कि इस जिस में कम लोग रहते हैं उस शहर में और फैसलाबाद में क्या difference है difference की जब बाद आती है तो हमने क्या करना होता है subtraction करना होता है so come to next page so student table को देखते वे आप बता सकते हैं कि फैसलाबाद के बाद फैसलाबाद यह है फैसलाबाद के बाद किस शहर में सबसे कम लोग रहते हैं so student फैसलाबाद के बाद कोईटा जो है उसमें सबसे कम लोग रहते हैं अगर आप compare करें दोनों को सारे population को compare करें तो आपको idea होगा कि फैसलाबाद के बाद जो सबसे कम अबादी वाला शहर है वो कौन सा है कोईटा सो आप यहां आजें इसका answer अब आप भी लिखेंगे कोईटा has the least number of people first question का answer second question है आपका के आपने difference बताना है फैसलाबाद और कोईटा का सो आपने क्या करना है जो ज्यादा population वाला city है उसको आप पहले mention करेंगे which is फैसलाबाद so people in फैसलाबाद उसको mention किया next people in कोईटा mention किया difference find करना है means subtraction का sign आएगा और उसके बाद आप इन दोनों numbers को subtract करेंगे उसके बाद next last question है if the population of Pishawar is added to that of कोईटा अगर पिशावर के जो अबादी है वो कोईटा के अबादी में add कर दी जाए how many people are there are together तो total कितने जो है वो people आपके पास आएंगे again आप लोगोंने क्या करना है addition करनी है so people in Pishawar आपने mention किया next people in कोईटा वो mention किया चूंकि हमने total people का बताना है तो आपने addition का sign put किया और इन दोनों numbers को आपने add कर दिया अब addition में आपने इस चीज़ का ख्याल एकना है कि digit के नीचे digit आना चाहिए जिन दो digits को आप add कर रहे हैं उसका answer उन्हीं दो digits के नीचे आना चाहिए तो थोड़ा सा gap दे करेंगे यह वाला gap तो लाजमी आपने देना है बाकि जो तीन digits आप लिखेंगे उसमें भी इतना gap आप देंगे कि आप easily addition कर सकें तो इस तरीके से आप लोगों ने को नीच नोट बूक पर note down करना है और इसके बाद आप लोगों ने last में finishing line भी draw करनी है marker से और यह बात में आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जो headings है और जो questions है वो आप लोगों ने blue या black marker से करना है और जो solution है जो answer है वो आपने blue pen से करना है neat and clean notebooks पर आप लोगों का काम होना चाहिए so students आज आप लोगों की exercise one b b complete हो चुकी है इसको अच्छे तरीके से neat and clean notebooks पर आप solve करेंगे